Hello guys, myself Renuka Sharma from Government Women's Polytechnic College Ajmer. आज का हमारा विषय है OIL HEATERS. ब्यूटी सर्विसेज में ऑयल का एक महत्वपूर्ण रोल होता है। ऑयल के द्वारा ब्यूटी सर्विसेज में बहुत सारे ट्रीटमेंट्स किए जाते हैं। Manicure, pedicure, body massage, scalp manipulation, falling hair treatments, बहुत सारे ट्रीटमेंट्स होते हैं जिनमें ऑयल की आवश्यकता होती है। इस ऑयल को गर्म करने के लिए OIL HEATERS का उपयोग किया जाता है। यह OIL HEATERS मार्केट में कई प्रकार के वेरिएशंस में उपलब्ध होते हैं। इनके साइज़ भी छोटे से लेकर बड़े टब के आकार तक के मिलते हैं। यह सब अपने सलून की आवश्यकता के अनुसार उपयोग में आते हैं। यह एक कॉमन सबसे अधिक प्रचलित OIL HEATER है जो बहुत पुराने समय से ही काम में लिया जाता है। यह एक छोटे से लेकर मध्यम दर्जे तक के सलून की आवश्यकता को पूर्ण करता है। इसमें एक ऑन ऑफ स्विच पाया जाता है। इसे ऑन करते ही इसकी लाइट ऑन हो जाती है और यह ऑन हो जाता है। इसमें ऊपर की ओर एक जार पाया जाता है जिसमें ऑयल को गर्म किया जाता है और गर्म होने पर इसे बाहर निकाल कर भी काम में लिया जा सकता है। यह न केवल ऑयल को ही गर्म करता है, इसके साथ-साथ यह वैक्सिंग के लिए वैक्स को गर्म करने के साथ ही पैराफिन वैक्स को मेल्ट करने के लिए यदि हमें दो तीन ऑयल को मिक्स करना है तो उन ऑयल को भी मिक्स करके इसे उपयोग में लिया जा सकता है। यदि हमारे सलून की आवश्यकता अधिक हो तो हम डबल साइज़ के ऑयल हीटर को भी यूज़ में ले सकते हैं। यह एक साथ अधिक मात्रा में ऑयल को गर्म कर सकता है। इसमें ऑन ऑफ स्विच तथा दोनों बाउल को एक साथ चलाने के लिए दूसरे बाउल के लिए भी एक स्विच पाया जाता है, यानी डबल स्विच इसमें पाए जाते हैं। इसमें रेगुलेटिंग नॉब पाई जाती है, जिससे टेम्परेचर रेगुलेट किया जा सकता है। हमें जितने टेम्परेचर तक गर्म करना होता है उसके अनुसार इसे सेट कर दिया जाता है और सेट होने के पश्चात यदि ऑयल उतना गर्म हो जाता है तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। जैसे इसमें अभी जो ऑयल है वह हमारे सेट किए गए टेम्परेचर के अनुसार गर्म हो चुका है, तो इसलिए यह बंद हो गया। अगर यदि हमें और अधिक गर्म चाहिए तो हम इसे चेंज करते हैं तो यह वापस उसे गर्म करना प्रारंभ कर देता है। इसमें भीतर की ओर दो बाउल्स को रखने की व्यवस्था पाई जाती है, तो एक साथ हम दो बाउल्स में ऑयल को गर्म कर सकते हैं। यदि हमें एक को यूज़ में लेना है तो हम दूसरे का स्विच ऑफ कर देंगे तो हमारा केवल एक ही बाउल गर्म होगा जिसे हम यूज़ में ले सकते हैं। इसमें टेम्परेचर के अनुसार जब ऑयल गर्म होता है तो उससे हम पैटर्न को जलने से बचा सकते हैं, क्योंकि इसमें टेम्परेचर कंट्रोल्ड होता है और हम निर्धारित तापमान तक ही गर्म करके उसे सही प्रकार से यूज़ में ले सकते हैं। यह पैराफिन वैक्स ट्रीटमेंट के लिए भी हीटर बहुत अधिक उपयोगी होता है। इसमें आसानी से पैराफिन वैक्स को मेल्ट किया जा सकता है और निर्धारित तापमान तक उसे गर्म करने से क्लाइंट को जलने से बचाया जा सकता है। इसमें हम क्लाइंट की त्वचा को और उसके सहन करने की क्षमता को देखते हुए उतने तापमान तक ही ऑयल वैक्स को गर्म कर सकते हैं। यह बल्क में ऑयल को गर्म करने के लिए एक बहुत अच्छा उपकरण है। इसमें भीतर की ओर रॉड पाई जाती है और पूरा कंटेनर में ऑयल को भर दिया जाता है, जिससे वह ऑयल गर्म हो जाता है। इसमें बाहर की ओर अटैच करने के लिए रॉड होती है, जिसे इसे साथ में लगा दिया जाता है, जिससे विद्युत के द्वारा यह रॉड गर्म होती है और वह ऑयल को गर्म करता है। इस ऑयल को हम अपनी आवश्यकता के अनुसार इस नॉब को खोलकर यूज़ में ले सकते हैं। जितने हमारी इच्छित आवश्यकता के अनुसार जितना हमें ऑयल चाहिए हम उतना इसमें से ले सकते हैं और बाकी ऑयल भीतर की ओर गर्म होता रहेगा, जिससे यदि हमें एक के बाद एक काम में लेना है तो ऑयल ठंडा नहीं होता है और उसे यूज़ में ले सकते हैं बार-बार। यह न केवल ऑयल को गर्म करने के लिए, यह पानी को गर्म करने के लिए भी काम में ली जा सकती है। इसके साथ-साथ यह मल्टीपर्पस एपरेटस है। इसमें हम हमारे कुछ ऐसे इक्विपमेंट्स जिन्हें कि हमें सैनिटाइज़ करना हो तो इसमें पानी गर्म करके इसमें रख सकते हैं, जिसे उन्हें अच्छे से सैनिटाइज़ करके यूज़ में ले सकें। इसमें हम पैराफिन वैक्स को डाल के भी गर्म कर सकते हैं और इस नॉब के द्वारा उसे बाहर निकाल सकते हैं और हमारे ट्रीटमेंट्स में काम में ले सकते हैं। यदि हमें जैसे पेडिक्योर करना है, होटल पेडिक्योर करना है, होटल मैनिक्योर करना है, ऐसे जगह ऐसे समय पे हमें ऑयल की बहुत अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है, तो उसमें हम अधिक मात्रा में एक साथ उसे गर्म कर सकते हैं। यदि बॉडी स्पा कर रहे हैं तो उस समय भी हमें ऑयल की मात्रा की अधिक आवश्यकता होती है। कई आजकल बॉडी स्पा में पैराफिन पैक्स का भी पूरे ऑल ओवर बॉडी पर ड्राई स्किन के लिए बहुत अधिक उपयोग किया जा रहा है, क्योंकि पैराफिन स्पा के द्वारा न केवल डेड सेल्स रिमूव होती है बल्कि स्किन की ड्राइनेस को भी दूर किया जाता है, ब्लड सर्कुलेशन भी फास्ट होता है। ऐसी स्थिति में अधिक मात्रा में प्रोडक्ट को काम में लेने के लिए यह ऑयल हीटर बहुत अधिक उपयोगी होता है। ऑयल हीटर्स का उपयोग जैसे मैंने पहले बताया केवल ऑयल को गर्म करने के लिए नहीं किया जाता है, बल्कि इसमें हम वैक्स को भी गर्म कर सकते हैं, हम पानी भी गर्म कर सकते हैं, पैराफिन वैक्स को भी किया मेल्ट किया जा सकता है।
और ऐसे बड़े कंटेनर्स में हम इक्विपमेंट्स को सैनिटाइज़ करने के लिए भी काम में ले सकते हैं। इक्विपमेंट को स्टरलाइज़ किया जा सकता है। OIL HEATERS को यूज़ में लेते समय हमें कई सावधानियाँ भी रखनी होती है। जैसे हमें यह ध्यान रखना होता है कि टेम्परेचर बहुत अधिक ज़्यादा तो नहीं हो गया। जिनमें रेगुलेटिंग नॉब होती है, वहाँ पर हम उसे सेट कर सकते हैं। जिनमें रेगुलेटिंग नॉब नहीं है, उसे हमें ध्यान रखना होता है कि वह बहुत अधिक गर्म तो नहीं हो रहा है। उसमें मिनिमम अमाउंट का भी ध्यान रखना होता है कि यदि मिनिमम अमाउंट से कम मात्रा में यदि हम चीज़ें डालते हैं तो उनकी जलने की खतरा रहता है। साथ ही हमें यह भी ध्यान रखना होता है कि कहीं बिना कुछ चीज़ ऑयल डाले हमने उसे ऑन तो नहीं कर दिया, अन्यथा वह मशीन जल सकती है। इसे पकड़ते समय ध्यान रखें कि कहीं गर्म होने के कारण हमारे हाथ नहीं जल जाए। क्लाइंट पर हॉट ऑयल काम में लेते समय उसके टेम्परेचर का अवश्य ध्यान रखें और उसे सावधानीपूर्वक यूज़ में लेना चाहिए जिससे क्लाइंट जले नहीं। इन उपकरणों इन उपकरणों के लिए निर्धारित पावर का भी हमें ध्यान रखना चाहिए। अधिक पावर वाले पे लगाने से इनके जलने का खतरा बना रहता है, इसलिए हमें निर्धारित पावर का ध्यान रखना चाहिए। OIL HEATERS एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होते हैं जिन्हें हम सावधानीपूर्वक उपयोग में लेते हैं तो हमारी ब्यूटी सर्विसेज को सुविधापूर्वक बनाने में इनका एक महत्वपूर्ण योगदान होता है। इन्हें सावधानी से यूज़ में लेकर हम अप, अपने कार्यों को सरलतापूर्वक और शीघ्रता से पूर्ण कर सकते हैं और अच्छे परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। Thank you.